नमस्कार सभी को मैं मत्तु केवट मैं आज आपको कच्छा पांचमी बीशै मराठी का गमतीदार पत्र धाड़ा चे नावा है गमतीदार गमतीदार पत्र गमतीदार पत्र इस पाड़ का वाचन मैं आप करके सुना रहा हूँ तो आप क्या करिए इस बीडियो में इस पाड़ का वाचन सुनिये आज मी आप लेला गमती दार पत्र या धड़ाचे वाचन करून दाखवत आए अनि आपन काय करा या धड़ाचे वाचन आएका तर आयका गमती दार पत्र या पत्रा चे वाचन कसे आहे ते मी आप लाला आयकून दाखवत आहे आनि है चे मी आप वाचन करता आए बगा आयका आनि वाचा दारा वरची बेल वाजली माया ने दार उघडले दारात पोस्ट मैन होता त्याने माया ला एक पाकिट दिले माया ने पाकिटा वरिल मजकूर वाचला आया काकांचे पत्र तिला आनंद ज़ाला धन्यवाद पोस्ट मैन काका माया ने पोस्ट मैन चे अभार मानले दार बंद केले माया ने पाकिट उघडले आतिल पत्र बाहर काढले पाहते तरकाय आत कोरा कागद तिला आश्चरे वाटले काका नी कोरा कागद कशा बरे पाठावला अशा विचार करत माया रेशमा चे घरी गेली रेशमा हे बग पत्र काका नी पाठावले पत्र माया ने पत्र रेशमा ला दाखावले अगर काका नी कोरे पत्र पाठावले काहिच लिहले नाही त्यावर ये बगा ये पत्र आहे अनी हे पत्रावर ती बगा आता अक्षर उमटले आहे अनी पहले आते अनी पत्र गळले अनी पत्रावर काहिच नोते पहले पत्र जब रेशमा ने खोला तो उस पत्र पर कुछ नहीं था उसके आगे देखिए क्या हो रेश्मा ने पत्र हाताद घेतले तिला त्याचे नवल वाटले नाहीं तिने एक मेन बत्ती घेतली मेन बत्ती पेटवली और रेश्मा मेन बत्ती चे जोती वर पत्र धरू लागली अगर रेश्मा हे पत्र जलुन जाईल माया मनहाली अगर या पत्त्राची एक गम्मत आहे बगतू रेश्मा मनहाली तिने मेन बत्ती चे जोती वर ते पत्र धरू ले जोती ची उश्णता त्या पत्राला मिलाडी त्या वर अक्छरे दिशू लागली माया ने आनंदाने टाल्या वाजवल्या तिने पत्र वाचले तिला खूप आनंद जाला माया ने रेश्माला विचारले कायग अता कशी काय पत्रा वर ची अच्छरे दिशू लागली अग माया आयक लिम्बा चा रसा चा उपियोग करून कागदा वर लिहतात लिह लेले लिह लेले सुकल्या वर कागद कोरा दिस्तो तु कागद उश्णते वर धरल्यास त्या वरील अक्छरे पुन्हा दिशू लागतात अनी आपल्याला ती अक्छरे वास्ता येतात रेश्माने मायाला कोर्या पत्रा ची गुपित सांगित ले ये अईकून माया आश्यर्य चकित जाली तर अता मी काय करतो है धड़ा चे आपल्याला हिंदित पन अर्थ सांगतो की है चे हिंदित अर्थ काया है गमतीदार पत्र अर्थात मजेदार पत्र इस मजेदार पत्र के बारे में देखिए मैं इसका वाचन आपको करके और इसका हिंदी में अर्थ भी मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका हिंदी में अर्थ क्या है और इसको मराठी में कैसे पढ़ते है आयका अनिवाचा दारा वर्ची बेलवाजली अर्थात दर्वाजे पर की घंटी बजी माया ने दार उघडले माया ने दर्वाजा खोला दारात पोस्ट मैन होता दर्वाजे में कौन था दर्वाजे पर पोस्ट मैन था त्याने माया ला एक पाकिट दिले त्याने अर्थात इस सर्वनाम है पोस्ट मैन ने माया को एक पाकिट दिया माया ने पाकिटा तील मस्कूर वाचला माया ने पाकिट में जो था मस्कूर मतलब जो सप्रेम नमस्कार लिखा रहता उसको पढ़ा अया काकां चे पत्र उसमें उनके काका का पत्र था काका अर्था तुनके पिता ज धाला उसे बहुत खुसी हुई धन्यवाद पोस्ट मैन काका उसने पोस्ट मैन को धन्य कहा कि पोस्ट मैन काका आपको बहुत धन्यवाद आपने पत्र दिया माया ने पोस्ट मैन से अभार मान ले दार बंद के ले माया ने पोस्ट मैन का क्या किया अभार बेक्त किया और देखती है तो क्या है आत कोरा कागज पत्र के अंदर जो लिफाफे के अंदर एक कोरा कागज था तिला आश्यर वाटले माया को बहुती आश्यर लगा कि इसके अंदर तो ये कोरा कागज है काका ने कोरा कागज कसा बरे पाठावला काका ने मेरे कोरा कागज किस तरह किस लि गई रेश्मा हे भग पत्र उसने रेश्मा को कहा रेश्मा ये देख पत्र काका नी पाठेवले आहे ये मेरे काका ने भेजा है माया ने पत्र रेश्मा लदा खावले माया ने पत्र को क्या किया रेश्मा को दिखाया अगे अगर काका नी कोरे पत्र पाठावले आहे उसने क कहा अरे काका ने कौरा कागज भेजा है, पत्र अर्थ चिठी, काहिच लिहले नाहिं त्यावर, और मेरे काका ने इस पत्र पर कुछ भी नहीं लिखा है, देखिए इस तरह से, वो माया जो है अपनी सहेली रेष्मा को बता रही है कि मेरे काका ने क्या किया पत्र तो भेजा है लेकिन पत्र के लिफाफे के अंदर क्या है कोरा कागज है आगे देखिए क्या होता है रेशमा ने पत्र हाताद घेतले रेशमा ने पत्र को हाथ में लिया तिला त्याचे नवल वाटले ना ही रेशमा को जो है उसका आश्यर नहीं लगा क्योंकि रेशमा को उसके बारे में कुछ जानकारी थी तिने एक मेंबत्ति घेतली रेशमा ने क्या किया एक मुमबत्ति को लिया मेंबत्ती पे टुली अनिरेशमा मेंबत्ती चा जोती और पत्र धरू लागली रेशमा ने क्या किया मुंबत्ती को जलाया और मुंबत्ती को देखिए इस तरह से रेशमा ने जलाया है और जला करके मुंबत्ती की रोशनी जो है इस कागज पर रेशमा ने दिखाया दिखाने के बाद उसमें से अच्छर दिखाई देने लगा परत बगा यहला एक दा तीने एक मेंबत्ती घेत ली उसने एक मोंबत्ती लिया मेंबत्ती पेटव ली अने रेश्मा मेंबत्ती चा जोती वर पत्र धरू लाग ली और रेश्मा ने क्या किया मोंबत्ती के रोशनी पे पत्र को इस तरह से पकड़ा है इस तरह से पकड़ा है इसके बाद देखिए क्या होता है अगर रेश्मा हे पत्र जलुन जाइल माया मनहली माया ने कहा अरे रेश्मा ये पत्र जो है मुम्बत्ती से क्या होगा जल जाएगा तो माया देखिए क्या बता रही है अगर या पत्राची एक गम्मत आहे रेश्मा बोलती है कि अरे माया इसमें एक क्या है गम्मत है गम्मत अर्थात एक मजाक है अगर अगर है पत्राची एक गम्मत आहे अरे इस पत्र की एक क्या है मजेदार कहानी है गमत है मजिदार कथा है बग तू रेश्मा मनाली रेश्मा ने कहा तू देख तीने में बत्ती चाज जोती वर ते पत्र धरले उसने क्या किया मोमबत्ती की रोसनी पर उस पत्र को पकड़ा धरले मतलब पकड़ा जोती ची उष्णता त्या पत्रावर्ड मिला ली मुम्बत्ती के रोसनी की उष्णता जो गर्मी जो है उस पत्र को मिली और गर्मी मिलने के बाद देखिए क्या होता है त्यावर अक्छरे दिसू लाग ले जब उस कागज पर मुम्बत्ती की गर्मी पड़ी तो उस पर क्या हुआ अच्छर दिखाई देने लगा माया ने आनंदा ने टालया वाजवलया माया ने क्या किया आनंद से खुशी से ताली बजाया तीने पत्र वाचले उसने पत्र को क्या किया पढ़ा तिला खूब आनंद जाला उसको खूब अच्छा लगा माया ने रेसमाला विचार ले काईग अता कसी काई पत्राची अच्छरे दिसू लाग ली रेसमा ने माया से पूछा की माया देख क्या रे अभी कैसे पत्र पर के अच्छर को दिखाई देने लगा अग माया आयक उसने कहा रे माया सुन आयक माने सुनो लिम्बा चारा साचा उपयोग करून कागदावर लिहतात उसने बताया कि निम्बू के रस का उपयोग करके कागज पर लिखते हैं लिहलेले सुकल्यावर कागद कोरा दिस्तो माया ने बताया कि निम्बू के रस को ले करके जब पत्र को लिखते हैं लिखने के बाद वो सूख जाता है सूखने के बाद वो कत्र पत्र जो है क्या है कोरा दिखाई देता है अर्थात उस पर कोई अच्छर दिखाई नहीं देता तो कागद उश्णते वर धरल्यास त्यावरिल अक्षरे पुन्ह दिसू लागता उसके बाद उसने बताया कि जब उस कागज को हम रोशनी में देखते हैं या किसी गर्म के उपर रख करके देखते हैं तो उसमें से अक्षर दिखाई देने लगता है अनि आपलाला ती अक्षरे वास्तायतत और अपने को क्या होता है वो अक्षर पढ़ने को आता है रेश्मा ने मायाला कोरक पत्राचे गमती सांगित ले हे एकुन माया अश्यर चकित धाली इस तरह से रेश्मा ने क्या किया उस कुरे कागज की गमत अर्था आश्यर चकित वाली बात को बताया और माया क्या हो गई आश्यर चकित हो गई तो इस तरह से ये मजेदार जो है पत्र है गमती दार पत्र की ये घटना है और बच्चों इस पत्र की दोरा आपको ये सूचना दी जा रही है कि इस तरह से बहुत से लोग क्या करते हैं इसका अंधविस्वास के रूप में भी इसका उपयोग करते हैं बहुत से लोग जो हैं क्या करते हैं कि इस तरह से लिख करके लोगों को इसका बेवकूब बनाते हैं और कहते हैं देखिए तो बच्चों इस तरह से एक गमतीदार पत्र के आधार पे आपको आश्यर ये नवल अर्था आश्यर चकित वाला गुपित अर्थात गुप्त रहश का बात इसमें बताया गया है कि ये एक गुप्त रहश है कि जो कोरा कागज है उस पर निम्बू के रश से लिख करके लोग क्या करते हैं कोरे कागज को देते हैं और उससे जिसको पता रहता है वो ही उस अच्छर को क्या करता है कि प्रकास की रोसनी में रख करके पढ़ सकता है तो इस तरह से ये गमतीद पत्र की कहानी है इसको आप क्या करिए इसका वाचन करिए इसको पढ़िए और अंधविश्वास वाली ऐसी कोई घटना होती है तो आप उसको उसपर विश्वास मत करिए बहुत से लोग क्या करते हैं इस तरह से अंधविश्वास के रूप में भी इसका उपयोग करते हैं और वो कहते हैं कि हम बहुत बड़े ग्यानी हैं, वो ग्यानी नहीं है, इस तरह से लिम्बू के रस्म लिख करके लोगों को पत्र देते हैं, पत्र देने के बाद उनको कहते हैं कि रात भर आप क्या करिये, इसको अपने तकिये के सिरहाने के नीचे रखे रहे और सुवेरे देखिए तुम्हारी किसमत इसमें दिखाई देगी उसमें वो जो अपने हाथ की राइटिंग लिखे रहते हैं हमारे सिर की गर्मी से या किसी तरह से वो क्या होता है कि वो अच्छर दिखाई देने लगता है वो सामने तो कोरा कागज रहता है लेकिन जब हमारे सीर की गरमी उस कागज पर या गरम गरम चीज उस पर पड़ती है तो उस पे लिखा हुआ अच्छर क्या है वो दिखने लगता है तो इस पाट के दोरा गमती पाट के दोरा आपको अंद्विस्वास से बचने के लिए भी सूचना यहां लेखक ने दिया है कि आप क्या करिए इस तरह से अंद्विस्वास की बातों से आप क्या करिए परचित हो ये ताकि इस तरह से आपको कोई धोखा ना दे सके धन्यवाद सबी को